हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने HDS TUTORIAL पर स्वागत है। तो आज हम लोग देखने वाले हैं jcert class 8 का monthly assessment, देखिए मासिक मूल्यांकन December का। तो इसका काफ़ी दिन से इंतजार कर रहे थे हम लोग, तो फाइनली इसका क्वेश्चन आ चुका है। देखिए सत्र 2021-22 से है। वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अभी तुरंत इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दे ताकि उनको भी इस वीडियो का लाभ हो सके। आप देख सकते हैं यहाँ पर क्लास 8 लिखा हुआ है, पूर्णांक 60 का है और विषय हिंदी, इंग्लिश, गणित, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान और संस्कृत है। तो बिना लेट किए हम लोग चलिए बढ़ते हैं हिंदी सब्जेक्ट की ओर। हिंदी में देखिए सबसे पहले यहाँ पर एक पैसेज दिया हुआ है, पैराग्राफ दिया हुआ है, इसको पढ़ना है और नीचे कुछ क्वेश्चन है उसका आंसर देना है। पैसेज आप पढ़ लीजिएगा, डायरेक्ट मैं क्वेश्चन पर आता हूँ। देखिए गद्यांश के अनुसार कौन अपने साथ फूलों की सुरभि बिखेरती है? पहला ऑप्शन है नदियाँ, दूसरा ऑप्शन है आंखें, तीसरा ऑप्शन है झरने, चौथा ऑप्शन है हवा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, हवा। इसे आप नोट कर लीजिए। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट हम लोग सेकेंड क्वेश्चन की ओर। हवा धीरे धीरे डोलती है, वाक्य में धीरे धीरे क्या है? पहला ऑप्शन है सर्वनाम, दूसरा ऑप्शन है प्रविशेषण, तीसरा ऑप्शन है क्रिया विशेषण, चौथा ऑप्शन है विशेषण। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, क्रिया विशेषण। इसे नोट कर लीजिए। फिर देखिए नेक्स्ट 3 नंबर, निम्नलिखित वाक्यों को सामने दिए गए कारक के चिन्हों की सहायता से पूरा कीजिए। तो यहाँ पर कारक का चिन्ह दिया हुआ है, इससे पूरा करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं क नंबर, दुख शरीर खाली स्थान मन पर सिमट आया है, और यहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ है ने, के, से और के लिए। तो इसका सही आंसर हो जाएगा के। ओके, आपको यहाँ पर लिखना है, देखिए दुख शरीर के, दुख शरीर के मन पर सिमट आया है, इसे आप नोट कर लीजिए। फिर देखिए ख नंबर, तुम्हारी माँ अमरूद खाली स्थान पेड़ काटने को कहती है। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन में दिया हुआ है ने, का, फिर में, पर। तो यहाँ पर हो जाएगा तुम्हारी माँ अमरूद का पेड़, यहाँ पर का हो जाएगा, तुम्हारी माँ अमरूद का पेड़ काटने को कहती है, ये का को यहाँ पर भरना है। इसे आप नोट कर लीजिए। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट हम लोग 4 नंबर की ओर। बूढ़ी पृथ्वी को किस बात का दुख है? तो बूढ़ी पृथ्वी को किस बात का दुख है, चलिए इसका हम लोग आंसर लिखते हैं। इसका आंसर देखिए, बूढ़ी पृथ्वी को किस बात का दुख है क्वेश्चन है, तो इसका उत्तर हो जाएगा बूढ़ी पृथ्वी को प्राकृतिक संसाधनों के अत्यधिक दोहन एवं बढ़ते हुए पर्यावरण प्रदूषण का दुख है। इसे आप नोट कर लीजिए। अब बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखिए 5 नंबर, निम्नलिखित पंक्तियों का अर्थ स्पष्ट कीजिए। तो यहाँ पर जो पंक्ति दिया हुआ है कविता से, इसका अर्थ स्पष्ट करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर भी दिया हुआ है और नेक्स्ट पेज में भी यहाँ पर दिया हुआ है। ओके, तो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर लाइन से है कविता का, तो इसका उत्तर भी लंबा लिखना पड़ेगा आपको। ओके, छोटा कीजिए, इस तरीके से कमेंट करने से कोई फ़ायदा नहीं होगा, आपको पूरा लिखना ही पड़ेगा इसका आंसर। तो चलिए इसका आंसर हम लोग देखते हैं। इसका उत्तर देखिए यहाँ पर व्याख्या, प्रस्तुत पंक्तियों में कवित्री ने टूटते हुए पहाड़ों के प्रति अपनी चिंता व्यक्त की है। वह मनुष्य को अनुभव करने का आह्वान करती है कि मौन समाधि लिए बैठा हुआ पहाड़ का सीना किस तरह दहल उठता होगा जब विस्फोटक से कोई पत्थर दूर तक छिटकता होगा।
दोपहर में अभी तुमने हथौड़े की चोट से बिखरते हुए पत्थर की चीख सुनी है। वास्तव में इन पंक्तियों के माध्यम से प्रकृति के सौंदर्य को समाप्त करते हुए मानव कृत्य की भर्त्सना की गई है। फिर आगे आपको लिखना है, देखिए यहाँ से कवित्री ने बूढ़ी पृथ्वी के दुख को रेखांकित करने का प्रयास किया है। कवित्री का कहना है कि प्रदूषण के कारण वायु भी स्वास्थ्यवर्धक नहीं रह गई है। मनुष्य की मनुष्यता पर संदेह करते हुए कवित्री ने पूछा है कि अपने व्यस्त जीवन में से कुछ पल निकाल कर कभी शिकायत न करने वाली बूढ़ी पृथ्वी के दुख को क्या कभी जानने का प्रयास किया है? यदि नहीं तो मनुष्य को विवेकशील समझदार नहीं कहा जा सकता है। तात्पर्य यह है कि हमें अपनी पृथ्वी के पर्यावरण, उसकी सुंदरता का ख्याल अवश्य रखना चाहिए। तो ये होगी इसका आंसर, इसे आप नोट कर लीजिए। अब बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखिए इंग्लिश से, ओके, इंग्लिश से यहाँ पर है, यहाँ पर एक पैसेज दिया हुआ है, पैसेज पोयम का एक छोटा सा पार्ट है, तो इसको पढ़ना है और नीचे कुछ क्वेश्चन उसका आंसर देना है। पोयम को आप पढ़ लीजिएगा, हम लोग डायरेक्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए, what is the tragic sight here. Tragic sight यानी कि दुख वाला सीन, दुख वाला दृश्य क्या है। पहला ऑप्शन है एरी ऑफ ट्रीज, दूसरा ऑप्शन है द चॉप्ड ट्रीज, तीसरा ऑप्शन है the road is so lengthy and चौथा ऑप्शन देखिए अ मैन अटैकिंग। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर दूसरा, द चॉप्ड ट्री, कटा हुआ पेड़। यहाँ पर दुख का, दुख को दृश्यित करता है, दुख प्रदर्शित करता है। इसे नोट कर लीजिए। फिर देखिए second question, which word in the above stanza means to damage by cutting. Damage by cutting का मतलब क्या है पोयम में? तो पहला ऑप्शन देखिए अटैक, दूसरा ऑप्शन है ट्रेजिक, तीसरा ऑप्शन है म्यूटिलेटेड और चौथा ऑप्शन है साइट। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीसरा, म्यूटिलेटेड। इसे आप नोट कर लीजिए। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट हम लोग सेकंड क्वेश्चन की ओर। What does the phrase a line of noble trees in the poem a heritage of trees tells us about the poet. तो यहाँ पर देखिए एक लाइन लिखा हुआ है, the line of noble trees. लेखक ने ऐसा कहा है, इससे क्या पता चलता है, लेखक के बारे में क्या पता चलता है उसको बताना है। तो चलिए इसका हम लोग आंसर लिखते हैं। देखिए सेकेंड नंबर का आंसर इस प्रकार लिखिएगा, the phrase a line of noble trees in the poem a heritage of tree tells us that the poet loves trees and he admires the trees. तो देखिए इसका हिंदी मीनिंग ये हो जाएगा कि लेखक ने a line of noble trees कहा है, इससे यह पता चलता है कि लेखक पेड़ से बहुत प्यार करता है और लेखक पेड़ों की प्रशंसा करता है। इसे आप नोट कर लीजिए। अब बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 3 नंबर, Change the given dialogue into indirect speech. Indirect speech में बदलना है। यहाँ पर लिखा हुआ है देखिए, Rupesh said to his father, papa there are many informative and educative channel on television. I get updated and become aware about many useful information through the news and other informative channels. तो इसको इनडायरेक्ट स्पीच में लिखना है। तो चलिए इसका हम लोग आंसर लिखते हैं। देखिए थ्री नंबर का आंसर आपको इस प्रकार लिखना है इनडायरेक्ट स्पीच में। Rupesh said to his father that there are many informative and educative channels on television. He get updated and became aware about many useful information through the news and other informative channels. इसे आप नोट कर लीजिए। अब बढ़ेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए four number, how are the websites useful according to Rupesh, give four reason. Rupesh के अनुसार वेबसाइट का चार, अ, यूज बताना है। तो चलिए इसका हम लोग आंसर लिखते हैं। तो देखिए इसका आंसर आप इस प्रकार लिख सकते हैं। यहाँ पर मैंने लिख रखा है we can find e book on website. Website पर हम लोगों को ई बुक मिल सकता है। सेकंड देखिए, we can find audio visual educational material on website. फिर देखिए तीसरा, demonstration classes and video chat. फिर देखिए चौथा, we can read newspaper on website. ये सब रीजन है जिसके कारण वेबसाइट हमारे लिए यूजफुल है। इसे आप नोट कर लीजिए। अब बढ़ते हैं हम लोग अगला क्वेश्चन की ओर। इंग्लिश का क्वेश्चन भी हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट मैथ की ओर। ओके, मैथ यानी कि गणित। पहला क्वेश्चन देखिए, three A plus four B का वर्ग होगा। तो देखिए three A plus four B का वर्ग होगा बताना है। यहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ है। तो चलिए इसको हम लोग पहले सॉल्व कर लेते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन था three A plus four B का वर्ग, वर्ग यानी कि स्क्वायर। यहाँ पर हम लोग स्क्वायर लगा देंगे, होल स्क्वायर हो जाएगा। अब इसको सॉल्व करेंगे तो एक फॉर्मूला है ए प्लस बी का होल स्क्वायर बराबर A square plus two A B plus B square है। इसके अकॉर्डिंग देखिए सबसे पहले ए स्क्वायर लिखेंगे यहाँ पर हम लोग, तो थ्री ए स्क्वायर हो जाएगा, फिर प्लस है तो यहाँ पर प्लस लगाएंगे, फिर देखिए टू है तो यहाँ पर टू लिखेंगे, फिर ए बी है, ए के लिए अभी हम लोग थ्री ए लिखे हैं तो यहाँ पर थ्री ए को लिखेंगे, फिर बी, बी लिखने के लिए हम लोग यहाँ पर देखिए फोर बी दिया हुआ है तो फोर बी को लिखेंगे, उसके बाद बी स्क्वायर तो यहाँ पर बी स्क्वायर हो जाएगा। अब इसको सोल्व करेंगे हम लोग, देखिए तो थ्री ए का स्क्वायर तो यहाँ पर टोटल नाइन ए का स्क्वायर हो जाएगा। अब यहाँ पर सोल्व करेंगे इसको, दो तिया छः और छः चौके चौबीस, चौबीस ए बी हो जाएगा। और यहाँ पर देखिए प्लस है तो यहाँ पर प्लस लगाना है, फिर यहाँ पर चार बी का स्क्वायर सोलह बी का स्क्वायर हो जाएगा। तो इस तरीके से हमारा आंसर जो है वो क्या आ रहा है, नाइन ए स्क्वायर प्लस चौबीस ए बी प्लस यहाँ पर सोलह बी स्क्वायर है। ओके, तो चलिए हम लोग ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन में देखिए ये ऑप्शन कहीं पर भी नहीं दिया हुआ है, ऑप्शन डी में दिया हुआ है लेकिन यहाँ पर माइनस है, तो ऑप्शन हमारा आई थिंक प्रॉब्लम है। आप देख सकते हैं कि इसको सोल्व करने से ये वाला आ रहा है लेकिन यहाँ पर माइनस की जगह प्लस होना चाहिए। ओके, या तो क्वेश्चन में यहाँ पर माइनस करेंगे हम लोग तो ये आंसर हो जाएगा, अदरवाइज अगर क्वेश्चन सेम रहेगा तो यहाँ पर ये प्लस होगा, इसको ध्यान देना है। तो ऑप्शन नंबर डी आप कर सकते हैं सही, बट यहाँ पर प्लस होना चाहिए। ओके, इसे आप नोट कर लीजिए। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट हम लोग सेकंड क्वेश्चन की ओर, फोर पी क्यू और थ्री आर एस का सार्वगुणनखंड है। तो सार्वगुणनखंड यहाँ पर देखिए कॉमन क्या है बताना है, तो कॉमन कुछ भी नहीं है, लेकिन एक तो हमेशा कॉमन रहता ही है, इसीलिए ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, एक इसका सार्वगुणनखंड है। इसे आप नोट कर लीजिए। फिर देखिए तीन नंबर, एक्स माइनस वाई बराबर सोलह और x square plus y square बराबर चार सौ हो, तो एक्स वाई का मान ज्ञात कीजिए। एक्स वाई का मान ज्ञात करना है, एक्स वाई यानी कि एक्स गुना वाई का मान ज्ञात करना है हम लोगों को। ओके, एक्स गुना वाई का मान ज्ञात करना है, तो पहले एक्स गुना वाई का मान निकालने के लिए हम लोगों को एक्स और वाई का मान निकालना पड़ेगा। ओके, तो चलिए इसको हम लोग सोल्व करते हैं। देखिए आपको इस तरीके से सोल्व करना है, एक्स माइनस वाई बराबर सोलह लिख देना है और इसको समीकरण एक मान लेना है। और देखिए यहाँ पर x square plus y square बराबर चार सौ ये भी दिया हुआ है। अब हम लोग देखिए चार सौ को लिख सकते हैं बीस का स्क्वायर, कोई दिक्कत नहीं है, बीस का स्क्वायर चार सौ होता है, तो सेम इसको यहाँ पर उतार देंगे, दोनों सेम उतार जाएगा। उसके बाद चार सौ को हम लोग लिख सकते हैं यहाँ पर देखिए बीस का स्क्वायर, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पर देखिए स्क्वायर सब में है तो सब स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, हट जाएगा, तो एक्स प्लस वाई बराबर बीस बचेगा, बीस, तो इसको हम लोग समीकरण दो मान लेंगे। अब हम लोग समीकरण एक तथा दो को सॉल्व करेंगे और x और y का मान निकालेंगे। तो यहाँ पर देखिए समीकरण एक तथा दो से समीकरण एक यहाँ पर मैंने लिखा है, नीचे समीकरण दूसरा को लिख रखा है। अब यहाँ पर देखिए माइनस वाई है और नीचे प्लस वाई है, दोनों कैंसिल हो जाएगा, तो हमारे पास बचेगा x और x, x x को जोड़ेंगे तो टू एक्स हो जाएगा, और यहाँ पर सोलह और बीस को जोड़ेंगे तो यहाँ पर छत्तीस हो जाएगा। यहाँ पर आप प्लस लगा सकते हैं, ओके, इसको लगाना ही है आपको, मैंने यहाँ पर छोड़ दिया था, यहाँ पर बगल में आपको एक प्लस का साइन दे देना है, हम लोग दोनों को जोड़ रहे हैं। अब यहाँ पर देखिए टू एक्स बराबर छत्तीस से है, तो दो को बराबर का दूसरे साइड ले आएंगे तो भाग में हो जाएगा, क्योंकि एक्स और दो के बीच में गुना है, तो x बराबर छत्तीस बट्टे दो हो जाएगा। छत्तीस बट्टे दो को सोल्व करेंगे तो x का मान अट्ठारह आ जाएगा, x का मान अट्ठारह आ चुका है। अब नीचे लिखेंगे हम लोग, अब x का मान समीकरण दो में रखने पर, यहाँ पर आप एक पर भी रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, मैंने दो में रखा है। देखिए अट्ठारह प्लस वाई हो जाएगा, समीकरण दूसरा आप देख सकते हैं, यहाँ पर है समीकरण दूसरा, x के स्थान पर अठारह रखना है प्लस वाई बराबर बीस, तो उसी तरीके से मैंने यहाँ पर लिखा है, आप देख सकते हैं अठारह प्लस वाई बराबर बीस। अब वाई का मान निकालेंगे, अठारह को दूसरी साइड ले जाएंगे तो माइनस अठारह हो जाएगा, माइनस अठारह हो जाएगा, बीस में माइनस अठारह करेंगे तो दो बचेगा, वाई का मान दो आ चुका है। तो इस तरीके से देखिए x का मान हमारे पास अठारह है और y का मान हमारे पास कितना है, दो है। ओके, तो अब यहाँ पर x गुना y लिखना है, x गुना y लिखना है, तो x का मान अठारह है गुना y दो, तो दोनों को गुना करेंगे तो छत्तीस हो जाएगा। इस तरीके से इसका आंसर छत्तीस आ जाएगा। इसे आप नोट कर लीजिए। अब बढ़ते हैं हम लोग अगला क्वेश्चन की ओर। अब देखिए फोर नंबर का question, three P Q R minus six P square Q square R square divided, देखिए थ्री पी क्यू को हल करें। तो चलिए इसको हम लोग सॉल्व करते हैं।
देखिए चार नंबर का सॉल्यूशन आपको इस प्रकार करना है, three P Q R minus six P square Q square R square भागा थ्री पी क्यू, यहाँ पर बटे मैंने लगा दिया है, बटे मतलब भागा होता है। अब ऊपर में जो कॉमन है उसको निकाल देंगे, three P Q R common है, इसको कॉमन बाहर निकाल दिए और नीचे देखिए थ्री पी क्यू है, three P Q three P Q cut जाएगा, यहाँ पर जो आर है वो बचा हुआ है अभी, तो यहाँ पर आर उसके बाद ब्रैकेट लगाकर यहाँ पर वन माइनस उसके बाद टू पी क्यू आर को लिख देना है, यही हमारा आंसर हो जाएगा। इसे आप नोट कर लीजिए। अब बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखिए फाइव नंबर, एक वृत्त का क्षेत्रफल पाई फोर एक्स स्क्वायर, यहाँ पर स्क्वायर है, आपको दिख रहा होगा हल्का सा स्क्वायर है, plus pi twelve X Y plus pi nine Y square है। इस वृत्त की त्रिज्या ज्ञात कीजिए। देखिए क्षेत्रफल दिया हुआ है, हम लोगों को त्रिज्या ज्ञात करना है, तो चलिए इसको हम लोग सोल्व करते हैं। तो देखिए फाइव नंबर का आंसर इस प्रकार आपको लिखना है, सोल्यूशन इस प्रकार लिखना है। वृत्त का क्षेत्रफल बराबर होता है पाई आर स्क्वायर, फॉर्मूला रख देना है। और वृत्त का क्षेत्रफल दिया हुआ है उसको यहाँ पर लिखना है pi four x square plus pi twelve X Y plus pi nine Y square बराबर पाई आर स्क्वायर. अब यहाँ पर जो कॉमन है उसको बाहर निकाल देंगे, पाई सभी में है तो पाई को बाहर निकाल देंगे और जो बचेगा उसको ब्रैकेट के अंदर लिखेंगे बराबर पाई आर स्क्वायर, पाई और पाई कट जाएगा। अब यहाँ पर देखिए फोर एक्स स्क्वायर को हम लोग टू एक्स का होल स्क्वायर लिख सकते हैं और यहाँ पर बारह है, ओके, बारह को हम लोग दो गुना दो गुना तीन लिख सकते हैं और एक्स वाई देखिए एक्स वाई है तो यहाँ पर हो जाएगा two into two x plus three Y और यहाँ पर नाइन वाई स्क्वायर है उसको यहाँ पर आप लिख सकते हैं थ्री वाई का होल स्क्वायर और यहाँ पर आर स्क्वायर था उसको आर स्क्वायर रहने देना है। अब यहाँ पर गौर से देखिए तो ये जो है वो एक फॉर्मूला में फिट हो रहा है, फॉर्मूला है ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ओके, बराबर आप लोग जानते होंगे A square plus two A B plus B square होता है। तो यहाँ पर ए हमारा टू एक्स है और बी हमारा थ्री वाई है, तो यहाँ पर लिखेंगे हम लोग two x plus three Y का होल स्क्वायर और इधर आर स्क्वायर है उसको यहाँ पर आर स्क्वायर लिख देना है। अब यहाँ पर देखिए ये वाला जो स्क्वायर है और यहाँ पर स्क्वायर है, दोनों स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा। Two x plus three Y बराबर आर, तो आर यहाँ पर त्रिज्या है तो त्रिज्या बराबर two x plus three Y हो जाएगा। तो नीचे लिखना है अतः त्रिज्या यानी कि आर बराबर two x plus three Y, ये हो गया हमारा आंसर। इसे आप नोट कर लीजिए। अब बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखिए विज्ञान, विज्ञान का पहला क्वेश्चन है प्याज की झिल्ली, रक्त कोशिका, अमीबा, तंत्रिका कोशिका आदि के अस्थायी स्लाइड को किस उपकरण की सहायता से देखा जाता है? पहला ऑप्शन है सूक्ष्मदर्शी, दूसरा ऑप्शन है अवतल लेंस, तीसरा ऑप्शन है कैमरा, चौथा सारे विकल्प सही है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर पहला सूक्ष्मदर्शी। इसे नोट कर लीजिए। फिर देखिए सेकंड क्वेश्चन, पेड़ों की कटाई से वनों की संख्या में हो रही लगातार कमी को वनो वनोन्मूलन कहते हैं। वनोन्मूलन का प्रमुख कारण है, पहला ऑप्शन है भवन निर्माण, दूसरा कागज उद्योग, तीसरा सड़क निर्माण, चौथा उपर्युक्त सभी। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर चौथा, उपर्युक्त सभी। इसे नोट कर लीजिए। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट हम लोग थ्री नंबर की ओर। थ्री नंबर का क्वेश्चन देखिए, कोशिका भित्ति केवल पादप कोशिका में ही क्यों पाई जाती है? तो चलिए इसका हम लोग आंसर लिखते हैं। इसका आंसर आपको इस प्रकार लिखना है, पादप कोशिका में प्लाज्मा झिल्ली के अतिरिक्त एक और आवरण भी पाई जाती है जिसे कोशिका भित्ति कहते हैं। कोशिका भित्ति मुख्यतः सेलुलोज से बनी होती है। कोशिका भित्ति पादप कोशिकाओं को संरचनात्मक दृढ़ता प्रदान करती है। यह कोशिका की, यहाँ पर के को नहीं लिखना है, कोशिका की सुरक्षा के साथ साथ उसके निश्चित आकार आवृत्ति को बनाए रखने में सहायक कोशिका झिल्ली के बाहर पाई जाती है। इसे आप नोट कर लीजिए। अब बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखिए फोर नंबर, किन कारणों से वन्य प्राणी अभ्यारण्य या सुरक्षित वनों में रहने वाले जीव सुरक्षित नहीं रहे? तो चलिए इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर आप इस प्रकार लिखिएगा, सुरक्षित वन भी वन्य जंतुओं के लिए पूरी तरह से सुरक्षित नहीं है, क्योंकि कुछ लालची लोग अपने निजी फायदे के लिए यहाँ पर रहने वाले जानवरों का शिकार करते हैं। इसीलिए हम कह सकते हैं कि सुरक्षित वन भी वन्य प्राणियों के लिए अब सुरक्षित नहीं रहे। इसे आप नोट कर लीजिए। अब बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखिए फाइव नंबर, चित्र बनाकर पादप कोशिका एवं जंतु कोशिका में अंतर स्पष्ट करें। अथवा यहाँ पर अथवा दिया हुआ है, यानी कि इसको इसको भी आप कर सकते हैं। जैव विविधता का संरक्षण आवश्यक है क्यों, व्याख्या करें। दोनों में से सिर्फ एक का आंसर देना है आपको। तो हम लोग ऊपर वाला का आंसर देखेंगे, चित्र बनाकर पादप कोशिका और जंतु कोशिका में अंतर स्पष्ट करेंगे। तो देखिए यहाँ पर पादप कोशिका और जंतु कोशिका का चित्र बना हुआ है, आप अपने बुक से भी बना सकते हैं, इसको भी आप बना सकते हैं। यहाँ पर जिस तरीके से डायग्राम दिख रहा है बिल्कुल सेम बनाइएगा। ये हो गया इसका डायग्राम, ओके, पादप और जंतु कोशिका का। अब हम लोग इसका अंतर लिखते हैं। देखिए जंतु कोशिका और पौध कोशिका, इसी तरीके से आपको चार्ट बना लेना है। जंतु कोशिका में कोशिका भित्ति नहीं होती है और यहाँ पर पौध कोशिका में देखिए पौध कोशिका में कोशिका भित्ति होती है। फिर देखिए बी नंबर, इसमें हरित लवक नहीं पाए जाते हैं और यहाँ देखिए इनमें हरित लवक पाए जाते हैं। फिर देखिए जंतु कोशिका में, जंतु कोशिका में रिक्तिकाएं आकार में छोटी होती है और पौध कोशिका में देखिए पौध कोशिका में रिक्तिकाएं आकार में बड़ी होती है। तो ये मेजर डिफरेंस है, इसको आप नोट कर लीजिए, याद कर लीजिएगा। बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। देखिए सामाजिक विज्ञान, ओके, सामाजिक विज्ञान पहला क्वेश्चन देखिए, भारतीय महिलाओं का विश्वविद्यालय में प्रवेश किस दशक में होने लगा? पहला ऑप्शन है 1860 के दशक में, दूसरा 1870 के दशक में, तीसरा 1880 के दशक में, चौथा 1890 के दशक में। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीसरा 1880 के दशक में। इसे नोट कर लीजिए। फिर देखिए सेकंड क्वेश्चन, सरकार द्वारा दी जाने वाली जन सुविधा है। पहला ऑप्शन है शिक्षा, दूसरा स्वास्थ्य, तीसरा बिजली, चौथा उपयुक्त सभी। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी। इसे नोट कर लीजिए। फिर देखिए थ्री नंबर, निम्नलिखित से या निम्न में से किस फसल को सर्वाधिक वर्षा की आवश्यकता होती है? पहला ऑप्शन है मक्का, दूसरा धान, तीसरा गेहूं, चौथा बाजरा। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर चौथा बाजरा। इसको 300 से लेकर 400 मिलीमीटर वर्षा चाहिए। इसे आप नोट कर लीजिए। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट हम लोग चार नंबर की ओर। कृषि के प्रमुख प्रकार का वर्णन करें। तो चलिए इसका हम लोग आंसर लिखते हैं। तो देखिए इसका आंसर आप इस प्रकार लिखिएगा, कृषि के दो प्रकार होते हैं, पहला निर्वाह कृषि, दूसरा वाणिज्यिक कृषि। अब हम लोग निर्वाह कृषि और वाणिज्यिक कृषि के बारे में भी कुछ लिख लेते हैं। देखिए निर्वाह कृषि क्या है, जिस प्रकार की खेती से केवल इतनी उपज होती हो कि उससे परिवार का पेट भर सके तो उसे प्रारंभिक जीविका निर्वाह कृषि कहते हैं। इस प्रकार की खेती जमीन के छोटे टुकड़ों पर की जाती है। इनमें आदिम औजार और परिवार या समुदाय के श्रम का इस्तेमाल होता है। यह मुख्यतः मानसून पर और जमीन की प्राकृतिक उर्वरता पर निर्भर करती है। इस प्रकार की कृषि में किसी स्थान विशेष की जलवायु के हिसाब से ही किसी फसल का चुनाव किया जाता है। इसे नोट कर लीजिए। देखिए वाणिज्यिक कृषि, वाणिज्यिक कृषि में आपको लिखना है, जब खेती का मुख्य उद्देश्य पैदावार की बिक्री करना हो तो उसे वाणिज्यिक कृषि कहते हैं। इस प्रकार की कृषि में आधुनिक साजों सामान का इस्तेमाल होता है। इसमें अधिक पैदावार वाले बीज, रासायनिक उर्वरक, कीटनाशक और खरपतवारनाशक का इस्तेमाल होता है। भारत में पंजाब, हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश और महाराष्ट्र के कुछ भागों में बड़े पैमाने पर वाणिज्यिक कृषि होती है। इसके अलावा बिहार, पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु आदि में भी इस प्रकार की खेती होती है। इसे आप नोट कर लीजिए। और बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखिए फाइव नंबर, शिक्षा का अधिकार कानून बनाने के कोई दो लाभ बताएं। तो चलिए इसका आंसर लिखते हैं। देखिए पहला लाभ में आपको लिखना है, इसका उद्देश्य प्राथमिक शिक्षा के क्षेत्र में सार्वभौमिक समावेशन को बढ़ावा देना तथा माध्यमिक एवं उच्च शिक्षा के क्षेत्र में अध्ययन के नए अवसर सृजित करना है। और दूसरा लाभ में आपको लिखना है, इसके तहत 6 से 14 वर्ष की आयु के प्रत्येक बच्चे के लिए शिक्षा को मौलिक अधिकार के रूप में अंगीकृत किया गया है। इसे आप नोट कर लीजिए। अब बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखिए सिक्स नंबर, आधुनिक काल में महिलाओं की सामाजिक स्थिति में परिवर्तन होने के क्या कारण है बताएं। तो चलिए इसके हम लोग आंसर लिखते हैं। देखिए सिक्स नंबर का आंसर आपको इस प्रकार लिखना है, आधुनिक काल में महिलाओं की सामाजिक स्थिति में परिवर्तन होने के कारण निम्नलिखित या निम्न प्रकार हैं। पहला देखिए, अब लोग समझने लगे हैं कि पुरुष और महिला दोनों समान हैं। दूसरा देखिए, महिलाएं भी पुरुषों के बराबरी का काम कर रही है। फिर तीसरा देखिए, महिलाएं अब उच्च शिक्षा प्राप्त करने लगी है। और चौथा देखिए, आधुनिक महिलाएं घर के साथ साथ बाहर का काम कर आत्मनिर्भर होने लगी है। तो यही सब कारण है जिसके कारण आधुनिक काल में महिलाओं की सामाजिक स्थिति में परिवर्तन आया है या हम कह सकते हैं सुधार आया है। इसे नोट कर लीजिए। अब बढ़ते हैं हम लोग अगला क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए संस्कृत से, संस्कृत सब्जेक्ट में यहाँ पर देखिए एक एक गद्यांश दिया हुआ है, इसको पढ़ना है और नीचे कुछ क्वेश्चन है उसका आंसर देना है। गद्यांश आप पढ़ लीजिएगा। हम लोग डायरेक्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए, ललिता क्रीडनाय क पृच्छति। पहला ऑप्शन है परागम, दूसरा ऑप्शन है मातरम, तीसरा ऑप्शन पाठशालाम, चौथा ऑप्शन है भ्रमरम। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी भ्रमरम। इसे आप नोट कर लीजिए। अब बढ़ते हैं हम लोग सेकंड क्वेश्चन की ओर। सेकंड क्वेश्चन देखिए, क्रीडिष्यसि पदे कह धातु क च लकार। क्रीडिष्यसि में कौन सी धातु और कौन सी लकार है? पहला ऑप्शन देखिए क्रीड धातु लृट लकार, दूसरा ऑप्शन है क्रीडी धातु लृट लकार, तीसरा ऑप्शन क्री धातु लट लकार और चौथा ऑप्शन क्रीडी धातु लंग लकार। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर पहला, क्रीड धातु लृट लकार है। इसे नोट कर लीजिए। फिर देखिए अगला क्वेश्चन, पूर्ण वाक्य उत्तरत, पूर्ण वाक्य में उत्तर देना है। तीसरा क्वेश्चन देखिए, ललिता भ्रमरम किम पृच्छति। तो चलिए इसका हम लोग आंसर लिखते हैं। इसका आंसर देखिए इस प्रकार आपको लिखना है, ललिता भ्रमरम क्रीडनाय पृच्छति। इसे आप नोट कर लीजिए। अब बढ़ते हैं हम लोग अगला क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखिए फोर नंबर, ये हमारा इस वीडियो का यानी कि इस मंथली असेसमेंट का लास्ट क्वेश्चन है। अस्माकम पदस्य मूल शब्द कः अस्ति। अस्माकम में मूल शब्द क्या है? तो इसका आंसर आपको इस प्रकार लिखना है, अस्माकम पदस्य मूल शब्द अस्मद अस्ति। अस्माकम में मूल शब्द क्या है? अस्मद है। इसे आप नोट कर लीजिए। इस तरीके से December का monthly assessment class 8 का कंप्लीट हुआ। I hope आपको सब समझ में आया होगा। अगर कहीं पर दिक्कत हुआ है तो मुझे कमेंट कर दीजिए, मैं डाउट सेशन में क्लियर कर दूंगा। और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करके अपने सभी दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें ताकि उनको भी इस वीडियो का लाभ हो सके।
इसी प्रकार के मेरे सभी वीडियो देखने के लिए इस सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके सब्सक्राइब करें और साथ ही यहाँ पर बेल आइकन को ऑल में क्लिक करें।
इसके बाद HDS tutorial को टच करें, आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज ओपन हो जाएगा। अब आपको प्लेलिस्ट पर टच करना है, आपके सामने कुछ इस तरीके का मेरा सारा प्लेलिस्ट ओपन हो जाएगा, class 6 7 8 9 subject wise और चैप्टर वाइज। तो यहाँ से आप सारा वीडियो मेरा देख सकते हैं। धन्यवाद।